ठीक है जी, तो हम लोग पहले बना लेते हैं data. तो डेट, नेम, सिटी, सेल्स। अब देखिए डेट का जैसे कि मैंने बताया था कि जो हम डेट डालते हैं वो एक नंबर होती है, है ना। तो फर्स्ट जनवरी फर्स्ट जनवरी 1900 से लेकर अब तक के नंबर होते हैं, बयालीस हज़ार समथिंग आ रहा है। तो अगर मुझे डेट जनरेट करवानी है तो मैं ये रैंड बिटवीन का formula यूज़ कर सकता हूँ और इसमें 42,000 से 43,000 तक की वैल्यू जनरेट करवाऊँगा। ठीक है, इस वैल्यू से क्या होगा कि आपकी जो नियर अबाउट दो तीन साल की डेट है, बयालीस से तिरालीस, एक हज़ार दिन होंगे, आपस की जो डेट है वो जनरेट होंगी। ठीक है, उससे रिलेटेड कोई नंबर जनरेट होगा। तो अगर मैं इसको डेट के फॉर्मेट में कर देता हूँ कंट्रोल शिफ्ट थ्री से, तो आपको एक डेट मिलती रहेगी। दूसरा, हमने कस्टम लिस्ट बनाई रखी है जिसके अंदर मैंने नेम और सिटी कुछ डलवा रखे हैं। ठीक है, सेल्स के लिए वही रैंड बिटवीन 10 से 90। अब मैं इसको क्या करूँगा, ड्रैग कर दूंगा तो कितना भी data मैंने क्रिएट करना है ये मेरा सामने आ जाएगा। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप पेस्ट एज स्पेशल कर दूंगा, तो इस तरीके से आप data बना सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। ठीक है जी, अब क्या होता है कि जैसे सबसे पहली चीज़ है कि सिलेक्शन, इसमें फ़िल्टर सॉर्टिंग में सिलेक्शन कैसे लेता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे फ़िल्टर अप्लाई करूँ, कंट्रोल शिफ्ट एल शॉर्टकट है, तो अभी ये सबको कैसे ले ले रहा है विदाउट सिलेक्ट किए। ठीक है जी, तो इसके लिए जो होता है आपका data का रीजन जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। Data रीजन आपको कैसे पता लगेगा, कहीं भी data में क्लिक कीजिए और कंट्रोल ए प्रेस करेंगे तो जो data आपका सिलेक्टेड है वो रीजन अफेक्टेड होता है। तो आप रीजन कैसे डिसाइड करते हैं कि अगर ये एक भी पॉइंट पे कनेक्टेड है हमारा data तो रीजन के अंदर पूरा data आता है, पर अगर इसमें एक रो ब्लैंक हो गई या एक कॉलम ब्लैंक हो गया, उस केस में ये रीजन जो है स्प्लिट हो जाता है। ठीक है जी, तो अगर मैं इसमें बगैर विदाउट सिलेक्ट किए फिल्टर लगाऊं तो ये खाली उतनी लेगा जितनी इसकी रीजन के अंदर होंगी।
तो इस केस में जहाँ पे हमारे पास काफ़ी ब्लैंक लाइंस होती है, वहाँ हमें सिलेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती है data को, कि हमें बताना पड़ता है कि इसका एरिया कितना है, तब जाके ये कंप्लीट लिस्ट लेता है। तो कहने का मतलब है जब आपका रीजन वैसे ही पूरा है, data कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, तो आपको सिलेक्शन की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही कोई भी ऑप्शन अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा चीज़, जैसे मैं यहाँ पे कॉलम रख सिलेक्ट कर रहा हूँ, किसी में डेट में जा रहा हूँ, सॉर्ट एंड फिल्टर का यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास, अभी दिखा रहा है सॉर्ट ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट। तो इस कॉलम में अगर मेरे पास डेट्स हैं तो ये ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट दिखाता है, और अगर टेक्स्ट है A to Z, Z to A, और नंबर है तो smallest to largest, largest to smallest, इस तरीके से दिखाता है। ठीक है जी। तो इसके अंदर अब हम क्या करते हैं कि जैसे अब मुझे सॉर्ट करना है कुछ भी, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, सॉर्ट एंड फिल्टर पे जाऊँगा, sort newest to oldest, oldest to newest, just click करूँगा, उसके अकॉर्डिंग जो रीजन का data है वो भी सॉर्ट हो जाएगा आपके। ठीक है जी। अब ये तो रही सिंगल लेवल सॉर्टिंग। जब आपको मल्टी लेवल सॉर्टिंग करनी होती है, मतलब कि जैसे कि आप नेम को अल्फ़ाबेटिक सॉर्ट करना चाहते हैं, फिर एक हर एक नेम के लिए जो सेल्स है लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट करनी है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं कस्टम सॉर्ट का। तो जब हम कस्टम सॉर्ट में जाते हैं <coughs> तो इसमें देखेंगे आप कि आपके हेडर्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। सॉर्ट किस बेस पे करना है वो आपका value, cell colour, font colour और सेल आइकॉन के बेस पे आप सॉर्ट कर सकते हैं। और ऑर्डर यहाँ से ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट वगैरह वो सब आपका ऑप्शन इधर आता है। तो पहले मैंने बोला कि नेम को मुझे वैल्यू के बेस पे अल्फ़ाबेटिक सॉर्ट करना है, फिर मुझे दूसरा लेवल ऐड करना है तो ऐड लेवल यूज़ करूँगा मैं। इसमें मैं सेल्स ले लूँगा और वैल्यू को बेस पे मैंने कहा कि लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट मैंने सॉर्ट करना है। ठीक है जी। तो जब मैं इसे ओके करूँगा तो मेरा जो data है वो पहले अल्फ़ाबेटिक सॉर्ट हो गया। क्या मैंने ए टू जेड किया था, जेड टू ए कर दिया। सिटी मैंने ए टू जेड कर दी, मैं नेम को ए टू जेड कर, ठीक है जी। तो पहले मेरे नेम जो है वो सॉर्ट हो गए, फिर उसके बाद सेल्स इनकी लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, हर एक नेम के लिए लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट हो गई। तो आपके पास कितने भी कॉलम हो, ये जो लेवल ऑफ सॉर्टिंग होती है वो अप टू 64 लेवल तक आप सॉर्ट कर सकते हैं। ठीक है जी।
अब जैसे कि मेरे पास data है, किसी तरह का ऑडिट कर रहा हूँ मैं, और मैंने कहा कि यहाँ पे इन data में कुछ दिक्कत है, अब मैं इसको सॉर्ट करना चाहता हूँ कलर के बेस पे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से सेल्स में जाऊँगा, यहाँ से सेल कलर, तो अवेलेबल सेल कलर आपको यहाँ पे दिखा देगा। मैंने इसको सिलेक्ट किया, मैं इसको टॉप में रखना चाहता हूँ कि बॉटम में डालना चाहता हूँ, मैं टॉप में रखना चाहता हूँ, ओके कर दिया तो ये आ गया। ठीक है जी। अब मान लीजिए कि इसी में ही दूसरी तरह की एक दिक्कत वाला data है, उसको मैंने रेड से कलर कर दिया। अब जब मैं इसको कस्टम सॉर्ट में जा रहा हूँ, कॉपी लेवल से मैं सेम लेवल कॉपी कर सकता हूँ, और मैंने कहा कि पहले मुझे रेड चाहिए और उसके बाद येलो चाहिए। तो बताइए कि पहले मैं रेड रखना चाहता हूँ फिर येलो रखना चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे येलो को टॉप में रखना पड़ेगा कि बॉटम में रखना पड़ेगा? तो मैं इसको हाँ टॉप में रखूँगा क्योंकि ये प्रायोरिटी पे चलता है। पहले रेड की प्रायोरिटी है, रेड ऊपर आ जाएगा, और येलो की सेकंड प्रायोरिटी है तो फिर वो उसके नीचे आएगा, टॉप में ही रखूँगा। ठीक है जी। इसी तरह से हम जैसे फॉन्ट के कलर के बेस पे भी कर सकते हैं कि मैंने फॉन्ट चूज़ कर लिया, अब मैंने फॉन्ट के कलर के बेस पे करना चाहता हूँ, तो नेम के अंदर फॉन्ट कलर और अवेलेबल कलर आपको यहाँ से दिखा देगा, सिलेक्ट कर लेंगे, ओके, तो फॉन्ट के बेस पे आपका सॉर्ट हो गया। उसके बाद मान लीजिए जैसे सेल्स है ये मेरी, तो यहाँ conditional formatting में मेरे पास आइकॉन सेट होता है। इसकी सेटिंग कैसे करते हैं वो मैं conditional formatting के सेक्शन में बताऊंगा। तो अभी क्या है, मैंने ले लिया थ्री सिंबल्स ले लिए, तो यहाँ पे निशान आ जाते हैं। ये data को कैटेगराइज करने के लिए यूज़ होता है। ठीक है जी। अब मुझे क्या करने हैं, ये राइट वाले सिंबल तीन कैटेगरी में data है, गुड, एवरेज, पुअर। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, पहले मैं सेल्स में सेल आइकॉन के बेस पे भी सॉर्ट कर सकता हूँ। राइट वाले ऊपर रखूँगा, फिर कॉपी लेवल, एवरेज वाले उसके नीचे, और बाकी तीसरा अपने आप ही नीचे आ जाएगा। तो इस तरह से आपका data आइकॉन के बेस पे भी सॉर्ट हो जाता है। पर मान लीजिए कि मैं एक मंथ लेता हूँ यहाँ पे और हमारे पास डेट है ही नहीं, तो जो मैंने लास्ट में कस्टम सॉर्ट बताया था आपको, कस्टम नंबर फॉर्मेट बताया था। तो जैसे मुझे मंथ लेना है डेट से, तो ये मैं यहाँ से रेफरेंस करूँगा और इन्वर्टेड कॉमा में वो फॉर्मेट यूज़ करूँगा जो मैं कस्टम फॉर्मेट में यूज़ कर रहा था, कस्टम नंबर फॉर्मेट में। उसमें क्या होगा, ये formula आपको रियल में वो वैल्यू निकाल के दे देगा। उसमें क्या था, विजिबिलिटी के लिए चेंज हो रहा था। अब यहाँ क्या है कि आपको ये रियल में वैल्यू मिल जाती है। पेस्ट एज वैल्यूज़ कर लिया मैंने, तो रियल में वैल्यू मिल जाती है। मान लीजिए डेट नहीं होते, मंथ के बेस पे मुझे कैसे सॉर्ट करना है, जनवरी पहले करना है, फिर फरवरी करना है, फिर मार्च करना है, इस तरीके से मुझे सॉर्ट करना है। तो अब उसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा, ए टू जेड करूँगा कि जेड टू ए यूज़ करूँगा, यहाँ क्या यूज़ करूँगा? तो अगर मैं ए टू जेड करता हूँ तो देखो क्या होता है, ये अप्रैल अगस्त अल्फ़ाबेटिक सॉर्ट होता है। तो इसके लिए मैंने बताया था कस्टम लिस्ट, आपको याद होगा। कस्टम लिस्ट में आपके पास एक ऑप्शन है जनवरी फरवरी का, आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कस्टम लिस्ट में जब आपने चूज़ कर लिया वो यहाँ पे आ जाएगा और अकॉर्डिंगली data आपका सॉर्ट हो जाएगा। अब ये ऑप्शन आपका उन सब चीज़ों को ओपन करता है जिसमें आप अपनी मर्जी से सॉर्ट करना चाहते हैं, जो चीज़ें सिस्टम को नहीं पता होती। जैसे डेजिग्नेशंस हो गया, कोई वीपी है, फिर जीएम है, फिर मैनेजर है, फिर एग्जीक्यूटिव है, तो लेवल आप चार लेवल बना के बना के इसको कस्टम लिस्ट में डाल दीजिए, वहाँ से चूज़ करेंगे और सॉर्टिंग लगा सकते हैं, ठीक है जी। अभी तक हाँ जी, हाँ अच्छा सेंड नहीं की थी, चलो इसमें वैसे स-, अ, मतलब वो वाला कुछ होगा नहीं, ये तो data है खाली, data लिखाना तो मैंने इसके अंदर बता दिया है, इसके अंदर ऐसा कोई ऑप्शन आएगा नहीं जिससे उससे पता पड़ जाए, formula बेसिस में पता पड़ सकता है, इसमें नहीं मालूम पड़ेगा, ठीक है जी। तो अभी तक जो हम सॉर्ट कर रहे थे वो कर रहे थे टॉप टू बॉटम, ठीक है, एक कॉलम में सॉर्ट कर रहे थे। मान लीजिए कि आपको ये कॉलम ऐसे रो में अरेंज करना है, तो ऑप्शन में आपके पास ऑप्शन है सॉर्ट लेफ्ट टू राइट का, ठीक है। उसमें क्या होगा, यहाँ पे आपके पास आ जाएंगी रो। तो मान लो पहली रो को मैं sort on the basis of value alphabetical order में करना चाहता हूँ, तो जैसे डेट नेम सिटी है, तो इसमें आपकी सिटी पहले आ जाएगी, फिर डेट आ जाएगी, मंथ आ जाएगा, तो आपके पूरा
चेंज हो गया data.
इस तरह से data चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से भी आप सॉर्ट कर सकते हैं। तो ये है आपकी कंप्लीट सॉर्टिंग जो कि हम जो कि हम सॉर्टिंग में यूज़ करते हैं। अब फिल्टर को देखते हैं क्या है। पहले तो फिल्टर का शॉर्टकट क्या है, ऑल्ट डी एफ एफ है, कंट्रोल शिफ्ट एल से भी लगता है, ऑल्ट एच एस एफ से भी लगता है और ऑल्ट ए टी से भी लगता है। ठीक है जी। मान लीजिए कि आपको जैसे कि यहाँ से मैंने फ़िल्टर लगाया, यहाँ से मैंने सिटी चूज़ कर ली, ठीक है, यहाँ से मैंने मंथ चूज़ कर लिया। अब जैसे तीन चार जगह फ़िल्टर लगा हुआ है, अब विदाउट फिल्टर को हटाए इसको क्लियर करना है तो आपके पास ऑप्शन है ये क्लियर का। ठीक है जी। तो ये सारे के सारे जितने फिल्टर हुए हैं वो सिलेक्ट ऑल पे आ जाएंगे। ठीक है, इसके लिए पूरा वो फिल्टर हटाने की ज़रूरत नहीं है। लोग क्या करते हैं, हटा के लगा देते हैं, आप ऐसे भी लगा रहने दे सकते हैं। ठीक है जी। दूसरा जो जैसे कि वो सॉर्टिंग अपने data को पहचानता है, इसी तरह फ़िल्टर भी करता है। तो फ़िल्टर में जब आप देखेंगे, जैसे अगर आपको इसकी लिस्ट ओपन करनी है, यहाँ पे आपका कर्सर है, तो ऑल्ट और डाउन एरो से आपका ये ऑप्शन खुल जाता है। ठीक है जी। इसमें आप देखेंगे जैसे डेट वाले सेक्शन में आपका लिखा आ रहा है डेट फिल्टर, और ये जो ऑप्शन है वो आपको डेट से रिलेटेड मिलते हैं। टेक्स्ट फिल्टर में आपको टेक्स्ट फिल्टर लिखा होगा और टेक्स्ट से रिलेटेड ऑप्शन मिलेंगे। नंबर जहां होंगे वहां पर आपको नंबर फिल्टर मिलेगा और नंबर से रिलेटेड ऑप्शन होंगे। ठीक है जी। क्या चीज़ formatting नहीं, फिल्टर है ये,
formatting तो कंप्लीट हो गई पहले।
हाँ आती है। तो अब ये हम फिल्टर वाली कंडी ये चीज़ें देखते हैं, ऑप्शंस क्या क्या हैं। जैसे पहले आपको डेट के लिए कुछ ऑप्शन बता देता हूँ कि कई बार क्या होता है कि जैसे कई लोग डेट ऐसे लिख देते हैं,
फॉर्मेट।
फॉर्मेट गड़बड़ होता है, तो ये फिल्टर क्या करता है, गड़बड़ डेट को सबसे नीचे अलग से पकड़ के रख देगा, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग ये डेट है ही नहीं। अगर आपको ऐसी डेट्स मिले तो सही कैसे करना है, आप इस पर क्लिक करोगे, टेक्स्ट टू कॉलम पे जाओगे, नेक्स्ट नेक्स्ट, तो यहाँ पे आपका होता है कॉलम data फॉर्मेट। तो इसको आपको बताना पड़ेगा कि ये डेट है और किस फॉर्मेट में है। तो ये डी एम वाई में है, डेट पहले है, मंथ बाद में, ईयर बाद में है। ठीक है जी। जब आप फिनिश करेंगे तो ये आपकी डेट करेक्ट हो जाएगी, चाहे कैसे भी फॉर्मेट में लगी हो वो। ठीक है जी। तो गलत डेट्स को हम सही कर सकते हैं इस तरीके से। दूसरा, कई बार क्या करते हैं, मैं लिखना चाह रहा हूँ पाँच जून, पर सिस्टम क्या पकड़ेगा इसको, छः मई। ठीक है जी, छः मई पकड़ेगा।
तो इसको ठीक कैसे करना है इन डेट्स को के लिए भी वही टेक्स्ट टू कॉलम का ऑप्शन है, और आप इसमें बता सकते हैं कि जो मैंने पहले एंटर किया था वो डेट था, फिर मंथ था, फिर ईयर था। तो आप जब फिनिश करेंगे तो ये डेट को स्वैप कर देगा। ठीक है जी। तो जो गड़बड़ डेट है हम इन मेथड से उसको ठीक कर सकते हैं। बाकी धीरे धीरे हम formula से जानेंगे कि यहाँ से गड़बड़ डेट निकालनी कैसे है, फिर इसको यहाँ अलग जगह सही करके फिर वहाँ वापस कैसे ले जाना है। ठीक है जी। अब देखते हैं डेट के ऑप्शन क्या-क्या हैं इसके अंदर। तो डेट के ऑप्शन आपको दिखा रहा है कि पहले ईयर दिखाता है आपको, फिर मंथ दिखाता है, फिर डेट्स दिखाता है। ठीक है जी। यहाँ पे देखेंगे डेट फिल्टर में इक्वल्स हाँ जी, हाँ हाँ जी, हाँ हाँ, तो मतलब जैसे काफ़ी सारा data है अलग-अलग जगह। हाँ हाँ हाँ, मैं मैं वही बता रहा हूँ कि उसको ना नेक्स्ट में formula के ज़रिए बताऊँगा, क्योंकि उसके लिए हमें ना फॉर्मूले की ज़रूरत पड़ेगी कि <coughs> क्योंकि एक साथ करेंगे तो सारी डेट डिस्टर्ब हो जाएगी। तो फॉर्मूले की ज़रूरत पड़ेगी कि उसके बगल वाली सेल में हम वो जो गड़बड़ डेट है उनको निकाल लें और फिर वहाँ टेक्स्ट टू कॉलम का यूज़ करके सही करके उसको वापस उस जगह रिप्लेस कर दिया जाए। ठीक है जी। तो वो formula के ज़रिए होगा, वो फॉर्मूले हम धीरे धीरे सीखेंगे आगे। ठीक है। तो अब जैसे कि मैंने डेट में निकाला इक्वल्स वाला, इक्वल्स वाले में क्या है, आपकी लिस्ट है जिसमें आपके जो कॉलम में डेट पड़ी है वो आ रही है और साथ में एक कैलेंडर भी है, तो कैलेंडर में से भी डेट चूज़ कर सकते हैं आपकी, इक्वल टू इस डेट के कोई है तो फिल्टर कर दिया, अब ये नहीं है तो नहीं आ रहा है। बिफोर, बिफोर में जैसे मैंने कहा कि 1 मार्च 2015 से पहले का data दिखाए, तो ये data आपका फिल्टर कर दिया। इसी तरह आफ्टर है कि 1 अप्रैल 16 के बाद का data दिखाए तो वो दिखाएगा। बिटवीन का ऑप्शन है जिसमें आप जैसे फाइनेंशियल ईयर का निकालना है कि 1 अप्रैल 2015 से 31 मार्च 2016 का data, ठीक है जी, तो ये फाइनेंशियल ईयर का data निकल गया। इसी तरह से टुमारो, कल की कोई डेट हो तो नहीं है, टुडे आज की कोई डेट हो तो फिल्टर हो जाएगी, यस्टरडे पिछले जो बीत गया कल उसकी डेट हो तो, नेक्स्ट वीक अगले हफ्ते में आने वाली डेट्स, दिस वीक इस हफ्ते की डेट कोई नहीं है, लास्ट वीक पिछले हफ्ते की डेट, ठीक है जी। नेक्स्ट मंथ इस मही-, अ, अगले महीने की डेट, दिस मंथ इस महीने की। इसी तरह से इसमें है last month, next quarter, this quarter, last quarter, next year, this year, last year, और लास्ट में year to date. Year to date क्या है कि ये ईयर कब से शुरू हुआ, 1 जनवरी 2016 से और आज तक की डेट का data वाई टी डी, ठीक है जी। तो ये सब आप फिल्टर से कर सकते हैं। उसके बाद है ऑल डेट्स इन पीरियड। तो जैसे आप क्वार्टर वन सिलेक्ट करेंगे तो क्वार्टर वन कौन सा होता है, जनवरी फरवरी मार्च, तो उसका data दिखाएगा, पर करंट का नहीं, सारे ईयर का, जनवरी फरवरी मार्च का data. इसी तरह इसमें मंथ भी पड़े हुए हैं कि जनवरी, तो इसी ईयर की जनवरी नहीं, हर ईयर की जनवरी का data. तो आप ये ऑप्शन यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। अब नंबर्स के बारे में देखते हैं कि नंबर्स के लिए क्या-क्या ऑप्शन है। तो नंबर्स के लिए इक्वल डज नॉट इक्वल आप लोगों को पता है, डज नॉट इक्वल में वो वैल्यू ना हो छोड़ के बाकी सब। ग्रेटर देन हो गया, जैसे 50 से बड़ी वैल्यू हो गई, ठीक है। लेस देन हो गया, लेस देन में हमने कर दिया कि यार 20 से छोटी वैल्यू, वो आ गया। इसी तरह से आपका है बिटवीन कि 50 से 70 की वैल्यू, बीच की वैल्यू, वो आ गया। उसके बाद आपका टॉप 10, टॉप 10 में आप टॉप और बॉटम और 10 की जगह 20, 30, 5, 15 कितना भी ले सकते हैं। आइटम, आइटम देखते हैं क्या है। टॉप 10 आइटम मतलब 10 जो हाईएस्ट वैल्यू है आपकी सेल्स वाली वो आ गई, ठीक है जी। टॉप और बॉटम में लोएस्ट आएँगे। इसमें होता है एक आइटम और एक परसेंट होता है। टॉप 10% क्या होगा आपका कि जैसे आपका data है सौ, सात सौ रिकॉर्ड है आपके पास, तो 700 का 10% हो गए 70 रिकॉर्ड, तो 70 हाईएस्ट वाले आपका दिखा देगा। मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि सेल्स का जो 10% होगा वो जहाँ जहाँ कंट्रीब्यूट कर रहा होगा वो data, ये 10% ऑफ रिकॉर्ड है, ठीक है जी। अबव एवरेज, अब ये पूरी सेल के बेस पे जो एवरेज बनी होगी वो एवरेज से अबव का data, ठीक है। इसी तरह बिलो एवरेज है, एवरेज से छोटा data, ठीक है जी। तो ये आपके पास नंबर फिल्टर में है। टेक्स्ट फिल्टर में क्या है हमारे पास, इक्वल डज नॉट इक्वल वैसा ही है। बिगिंस विद बताता हूँ कि जैसे एस से स्टार्ट होने वाले नाम कौन से हैं, फिल्टर कर दिए, ठीक है। एंड विद टी से एंड होने वाले नाम कौन से हैं, तो विक्रांत वेंकट टी से एंड हो रहे हैं।
कंटेन्स किन नामों के बीच में डबल ई आ रहा है या बीच में स्टार्टिंग में कहीं भी, तो संदीप प्रदीप में आ रहा है, ठीक है जी। डज नॉट कंटेन उसी का रिवर्स है। इक्वल्स का जब मैं खोलता हूँ तो इसमें एक और चीज़ है, यहाँ पे लिखा है use star question mark to represent any single character, use star to represent any series of character, ठीक है। नेट कट गया यार,
फिर नहीं आया।
नेट लॉस्ट हो गया।
हाँ तो आ गया।
हम्म, ऑन हो रहा है, आ रहा है अभी थोड़ी देर।
आ गया लाइट जल गई।
हाँ वो ऑन ऑफ हुआ मुझे लगा, अभी आ जाएगा।
भाई ये क्लास तो मेरी पक्की हो गई रियलिटी में यार दोबारा। formatting हो रही है भाई एक आज भी भले ही ना आए नहीं तो ये तो पक्की है अब। बस एक बार प्रैक्टिस और कर चालू कर जाके।
हाँ, नेट का देख लूँ कि नेट में क्या गड़बड़ आ गई है। नेट यार डिस्कनेक्ट हो गया भाई, ये गड़बड़ हो जाता है यार।
क्या गलत हुआ क्या?
हेलो, आज वो नेट कनेक्शन बीच में मेरे ख्याल से एक बार रीस्टार्ट हो गया था, तो मैं बता रहा था आपको इक्वल्स के बारे में। हाँ जी, तो इक्वल्स में क्या होता है कि आपके पास है use question mark to represent any single character, use star to represent any series of character, ठीक है जी। तो ये करते क्या है कि जैसे हमने देखा था कि यहाँ पे मेरा नाम है संदीप, ठीक है। अब इसमें कंफ्यूजन बोले तो किस किस की हो सकती है। एक हो सकती है कि एक ही जगह यू आ सकता है, ठीक है जी। एक हो सकती है कि ये डबल ई की जगह आई आ सकता है, है ना। तो ये कंफ्यूजन हो सकती है। अब मैं इक्वल्स टू में इनका यूज कैसे करूँगा, तो जैसे मैं लिख रहा हूँ संदीप, तो संदीप का data फिल्टर करेगा, तो मुझे पता है कि ए में गड़बड़ हो सकती है, तो इस कैरेक्टर की जगह मैं दे दूंगा क्वेश्चन मार्क। लिखा है use question mark to represent any single character, मतलब कि इसमें ए हो, ई हो, आई हो, यू हो, इस जगह कुछ भी हो वो फिल्टर में आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं यू वाला आ गया, पर अभी आई वाला नहीं आया है। तो उसके लिए क्या करेंगे, अब यहाँ कंफ्यूजन क्या है, दो कैरेक्टर में है, मल्टीपल कैरेक्टर में। उस जगह क्या करेंगे हम, इसकी जगह दे देंगे स्टार। तो यहाँ पे दो की कंफ्यूजन हो, चार की कंफ्यूजन हो, पचास की कंफ्यूजन हो, कितने की भी हो। हमने कहा डी के बाद कुछ आएगा और उसके बाद लास्ट में पी ही आएगा, ठीक है। ओके किया तो देखो आई वाला भी आ गया, ठीक है। तो अब ये हुआ कैसे, देखो जैसे मैंने बताया था बिगिंस विद या बिगिंस विद <coughs> पहले क्वेश्चन मार्क देते हैं कि मैं ये कह रहा हूँ कि यार पाँच कैरेक्टर के नाम कौन से हैं। मैं क्या करूँगा, पाँच कैरेक्टर में कंफ्यूजन है, पाँच बार क्वेश्चन मार्क डाल दूँगा। तो यानी कि पाँच कैरेक्टर कोई भी हो वो आपके फिल्टर हो जाएँगे। तो जिनके नाम पाँच डिजिट के हैं वो आ जाएँगे, ठीक है जी। स्टार का देखते हैं कैसे, तो हमने देखा था बिगिंस विद, वो क्या था, एस था आगे और आगे लगा था स्टार, मतलब कि एस हो पहले और बाद में कुछ भी हो, मल्टीपल कैरेक्टर्स। तो ये बिगिंस विद आ गया। एंड विद में क्या था, वही स्टार आगे लगा हुआ था कि आगे कुछ भी हो लास्ट में टी आ जाएगा, ठीक है जी। कंटेन्स में क्या था, इसी तरह से कि आगे स्टार था, बीच में डबल ई, पीछे स्टार, तो मतलब आगे कुछ भी होगा, पीछे कुछ, पीछे कुछ भी होगा, बीच में ये कहीं ना कहीं डबल ई होगा, तो ये कंटेन्स वाला हो गया, ठीक है जी। तो ये आप स्टार और क्वेश्चन मार्क का यूज़ कर सकते हैं टेक्स्ट ऑपरेशन में। इसका यूज आप formula के अंदर भी कर सकते हैं स्टार क्वेश्चन मार्क का, सम इफ काउंट इफ के साथ। और अब देखते हैं Advance Filter. तो <coughs> Advance Filter होता है हमारा data में, यहाँ पे ये एडवांस है। Advance Filter को आपको लगाना कैसे है, आप उसकी हेडिंग को कॉपी कर लो, ठीक है। मैंने कहा मुझे संदीप का data चाहिए जो कि ग्रेटर देन 50 होगा, ठीक है, इस तरीके से करूँगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा एडवांस में, ये रेंज इसने सिलेक्ट कर ली अपने आप, क्राइटेरिया रेंज को मैं यहाँ से दे दूँगा ऐसे सिलेक्ट करके, ठीक है, हेडिंग के साथ होना चाहिए। और इसको ओके करूँगा तो ये data आपका फिल्टर आ जाएगा, संदीप की वैल्यू ग्रेटर देन 50। क्लियर करता हूँ, ठीक है। मान लीजिए प्रदीप का मुझे सारा data चाहिए, ठीक है, संदीप का ग्रेटर देन 50 में चाहिए, तो क्राइटेरिया में मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। तो Advance Filter में गया, क्राइटेरिया में मैं यहाँ तक सिलेक्ट कर लूँगा और ओके कर दूंगा तो प्रदीप का सारा data आ गया, संदीप का ग्रेटर देन 50 वाला आ गया। तो आप इस तरह से data निकाल सकते हो कि मान लो कि संदीप का ग्रेटर देन 50 वाला <coughs> आपने फिल्टर करना है, फिर कॉपी करके कहीं और ले जाना है, उसका कैसे करोगे? इसी में Advance Filter में ऑप्शन है कॉपी टू अनदर लोकेशन। तो इसमें क्या करा, आपने लिस्ट रेंज ले रखी है, क्राइटेरिया वाला आपने चूज़ कर लिया यहाँ पे कि ये क्राइटेरिया रहेगा। कॉपी टू कहाँ करना है कॉपी, मैंने कहा यहाँ पे करना है कॉपी, तो ओके करूँगा तो वो data फिल्टर होके यहाँ पेस्ट हो जाएगा।
आपका सपोज ये इसमें कॉलम चार है,
हाँ
पाँच है, जैसे सपोज कॉलम है, फोर्टीन कॉलम्स हैं, उसमें भी ये जो बाकी जो कंडीशन लगा के रखी है उसके लिए भी वो सेम फिर से कॉपी करके पेस्ट करना ही पड़ेगा सारे कॉलम।
हाँ हाँ आ, हाँ, वैसे ऐसा कर सकते हैं कि बाकियों की ज़रूरत नहीं है, ना भी लिखो ना तो केवल क्राइटेरिया वाले कॉलम आपके होने चाहिए, वो फील्ड के नाम से पहचान लेगा कि नीचे क्राइटेरिया क्या है। ठीक है।
और ये लेकिन कंडीशन बाद, बाद में लिखनी भी पड़ेगी ये सब।
आ, बाद में हाँ मतलब लिखना पड़ता है ऐसे यहाँ पे, या आपको data अलग से दे देगा। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। और एक चीज़ दिखाता हूँ इसमें, कई बार हमें ना वैल्यू, यूनिक वैल्यू चाहिए होती है कि जैसे इस फील्ड में मुझे यूनिक नाम निकालने हैं, तो इसके लिए भी Advance Filter का यूज किया जा सकता है। Advance Filter में मैं जाऊंगा, लिस्ट रेंज में मैं खाली नाम का कॉलम दे दूंगा, ठीक है। कॉपी टू अनदर लोकेशन पे आया, क्राइटेरिया मेरे पास कुछ नहीं है, मना कर देता हूँ। कॉपी टू अनदर लोकेशन में मैं उसका प्लेस दे देता हूँ कि यहाँ निकाल दे, और यहाँ पे यूनिक रिकॉर्ड ओनली का है मेरे पास ऑप्शन, तो ओके किया मैंने, उस लोकेशन पे आपको यूनिक निकाल के दे देगा। ठीक है जी। इसी चीज़ को हाँ जी,
सपोज खूब खूब सारे खूब सारे खूब बड़ा data है, अराउंड
हम्म,
ten thousand, more than ten thousand rows हैं, तो भी काम कर जाएगा।
हाँ कर जाएगा।
बट टाइम टाइम ज़्यादा लगेगा इस केस में।
हाँ, आपको एक चीज़ बताऊं, फिल्टर में एक चीज़ होती है कि ये जो लिस्ट आती है, आपको पता है ये कितना data कंटेन कर सकती है, लिस्ट कितनी बड़ी हो सकती है?
हाँ, दस हज़ार तो होगा भाई मुझे लगा
दस हज़ार आप आइटम जो होते हैं आपके लिस्ट में हो सकते हैं।
कस्टम लिस्ट में।
हाँ, तो लिस्ट के अंदर यूनिक दस हज़ार ही हो सकते हैं, उससे ज़्यादा पे फिल्टर फेल हो जाते हैं। यूनिक दस हज़ार हैंडल कर पाते हैं। ठीक है जी।
तो जैसे
हाँ यूनि हाँ नहीं करेगा। आपको इसी काम का दूसरा तरीका दिखाता हूँ। इसको कर लीजिए पेस्ट इस लिस्ट को यहाँ पे, और यहाँ पे data में ही रिमूव डुप्लीकेट का। तो जब आप रिमूव डुप्लीकेट यूज़ करते हो वो भी आपका, ये हेडर बता दीजिए, हेडर भी है इसमें, कॉलम आ जाएगा, ओके। आपका कितनी यूनिक वैल्यू मिली वो यहाँ छोड़ देगा, ठीक है जी। तो ये था आज का हमारा टॉपिक फ़िल्टर सॉर्टिंग का और Advance Filter का, ठीक है सर।